मेरे उख्रेंज, मैं अनामी का, मेरे की सिर्मे आफ्री का श्वावत है, मैं एक साथ में सामभर मशाला की रेजबी लेकर आए, इसे बनाना बहुत ही आजान है, से ज़री उटापर्ट में के बनाना शुक्त करते हैं शामभर मशाला बनाने के लिए हमने जो खड़े मशाले लिए हैं, उसका नाम है धनिया, जीरा, शर्षो दाना यानि की मैश्टर जील, ब्लैक पेपर यानि की काली मिर्च, मेथी दाना, डाल में हम चना डाल दिये हैं, उड़द डाल, इसको सफेद डाल भी करते हैं, थोड़ा सा हम शुखा हल्दी पॉडर लेंगे, हींग यूज करेंगे, और लाल मिर्च, सुखी लाल मिर्च, नारियल के कुछ पीसेस है, ज थोड़ा सा कड़ी बता हम यूज करेंगे, तो चलिए हम गयस के तरफ चलते हैं, शांबर मशाला बनाने के लिए हमने गयस बेक बड़ाशा कडाही रख लिया है, आप कोई भी पैन रख लीजिए, और इसमें हम मशाला डालेंगे, तो सबसे पहले हम इसमें धनिया रोष् और कोई कम फिर वो मशाला कड़वा लगने लगता है, तो सबसे पहले हम यहाँ पे धनिया डालेंगे, धनिया को हम आधा मिनट तक अच्छे से धूनेंगे, ध्यान रहे फ्लेम हमें श्रो रखना है, जब हमने कड़ा ही गरब कर लिया, तो फ्लेम को श्रो करके ही धूनना है, तभी अच्छे से मशाला यह अपना भूनता है, आधा मिनट हो चुका है, अब हम यहाँ पे डालेंगे जीरा, जीरा को भी हम आधा मिनट धनिया के साथ भून लेंगे, जीरा अपना भून चुका है, अब हम यहाँ पे डालेंगे शुखी लाल मिर्ष, तो यहाँ पे आप काश्मेरी लालमीर्च ले लीजिए नहीं तो उपर से काश्मेरी लालमीर्च पॉरर डाल सकते हैं इसे भी हम धन्या और जीडा के साथ 12 मिनट तर भूनेंगे अब हम डालेंगे मेथी दाना तो मेथी दाना बहुत कम भूना जाता है तो इसका टेस्ट सांभड में कड़वा आने लगता है, तो याना पर हम लाश्ट में मेथी दाना डाल दहीं हैं, साथ में हम डालेंगे ये ब्लैक पेपर, तब ही मसाले को हम कुछ मिनार तक दूनेंगे, अब हम डालेंगे नारियल और कड़ी पत्ता, ये सुखा नारियल है, इससे बहुत ही बढ़ना शांभड में शवाद आता है, तो इसे भी हम अछी से भूण बेंगे, अब हम डालेंगे इसमें मश्टर्ड शिट, मश्टर्ड शिट बहुत जल्दी चटक जाता है, तो हम इसे बाद में डालते हैं, मसाला से अच्छी खुषभू आने तक हमें न धुनना है आप यह बाime जिलान रखें हमें डाल डालना है तो दाल को हमें मोस्टर खत्म होने तक ही भूनना है तो यहां पे हम सना दाल डाल रहे हैं सांत मिं ही हम इसमें ऊड़य डाल भी डाल दे रहे हैं इन शारे इंगलियांस को अब हमें अच्छे शे कडारा होने 같्व तो हम इसे जो मिनट ही भूनेंगे श्रोपनें पे तो यह तयार हो जाता है हमने मचाला को अच्छे से रोष्ट दिया है यानि भी 2-3 मिनट लग गया हमाना मचाला रोष्ट करने में आप शुन सकते हैं इसमें से खनकने की आवाद आ रही है कड़ी पत्ता की कलर देखिए यह भी सुप चुका है निर्च भी तो इसका सेंबल है कि अपनी शारी मचाले रोष्ट हो चुके हैं अब हम इसे एक फ्लीट में ट्रांसफर कर लेंगे मचाला आपना अडूं टम्टेवचर पे ठंड़ा हो चुका है और क्रिश्पी भी हो चुका है तो चलिए हम इसे मिक्सर जार में ट्रांसपर कर ले रहे हैं तो हमने यहां छोटा वाला जार लिया है और इसमें सभी मचाला ट्रांसपर कर लेंगे अब हम इसमें डालेंगे वन फोर्च चमच हें और आभी चमच हल्दी और इसमें हम डालेंगे दो चमच कासमेदी लाल मिर्च अगर आपके पास साबूत लाल मिर्च है तो वही डालिए नहीं तो मार्केट से मिली हुई पौडर भी डाल दीजिए यह कलर बढ़िया आता ह तो चलिए हम धर्कन लगा के इसे पीश लेते हैं हमने सामभर मशाला पीश लिया है तो आप देख सकते हैं कितनी बढ़िया अपनी मशाला तयार हुई है आप मार्केट से भी लाते होंगे और ये भी मशाला देख लीजिए बिल्कुल शेम तो शेम तयार हुआ है उसे टोड़ करके आप 20-25 महीना दिन तक खा सकते हैं अगर इधर खड़ाब होने का ड़र है तो आप जार को फ्रीज में रखके खाए तो फ्रींट्स आपने देख लिया शामभर में शाला बनाना कितना आज़ान है इसे आप जरूर ट्राइ कीजिए और ताजी ताजी मशाली का आनद लेजी और मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर कीजिए धन्यवाद